Good morning friends, मैं अभिषेक पांडे Bright Publication के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। आप हमारे चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले सारे नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे, क्योंकि जल्द ही लाइव क्लासेस स्टार्ट होने वाली हैं क्लास नाइन्थ और टेंथ की। हम लोग सामाजिक विज्ञान का हिस्ट्री यानी इतिहास और भूगोल और आपदा प्रबंधन को ख़त्म कर चुके हैं। अब हम लोग नागरिक शास्त्र या सिविक्स में इंटर करेंगे, जो इससे महत्वपूर्ण क्वेश्चंस बनते हैं आपके एमसीक्यू, उनको हम लोग डील करेंगे। इसके पहले हमने हिस्ट्री के जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न थे उनको हमने डील कर लिया है और उसके पहले हमने जियोग्राफी और आपदा प्रबंधन को किया था। अब जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन इस आपके टेक्स्ट बुक एनसीईआरटी से जितने भी बन सकते थे एमसीक्यू, उनको यहाँ पर संग्रहित कर लिया गया है, ले लिया गया है, जो कंफर्म है कि आपके एग्जाम में आएंगे ही। चलिए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं नागरिक शास्त्र। क्या नागरिक शास्त्र, सिविक्स। इस यूनिट में, इस इकाई में हम लोग जो नागरिक शास्त्र या सिविक्स जिसको बोलते हैं, ये हमारे डे टू डे लाइफ से कनेक्टेड है। हम लोग किस तरह के व्यवस्था में रहते हैं, हमें किस तरह का जो इसमें हम लोग अध्ययन करेंगे कि लोकतंत्र राजतंत्र में क्या अंतर था, कितने तरह के, के शासन व्यवस्थाएं होती हैं, उनके फ़ायदे, उनके नुकसान, वो किस देश में किस तरह की शासन व्यवस्था है, किस देश से किस तरह की शासन व्यवस्थाओं को हमने ग्रहण किया है, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट क्या है, डेमोक्रेसी क्या है, ऑटोक्रेसी क्या है, इन सब का अध्ययन हम इस चैप्टर में करेंगे। किस तरह भारत में डेमोक्रेसी आया, डेमोक्रेसी के पहले क्या था और उसके पहले क्या था, किस देश में किस तरह की व्यवस्था थी, चिली में, पोलैंड में, बेल्जियम में, इन देशों में किस तरह की व्यवस्था व्यवस्था थी, यूनाइटेड स्टेट्स में, फ्रांस फ्रांस में, इन देशों में किस तरह की व्यवस्था थी, वहाँ पर कैसे डेमोक्रेसी ने पन, डेमोक्रेसी पनपा। अभी भी बहुत सारे ऐसे देश हैं जहाँ डेमोक्रेसी नहीं है, वहाँ ऑटोक्रेसी चलती है, तानाशाही व्यवस्था चलती है, कहीं कहीं सिंगल पार्टी सिस्टम है, कहीं मल्टी पार्टी सिस्टम है। इन सब का अध्ययन हम लोग इस यूनिट में करेंगे। अभी हम लोग का फर्स्ट चैप्टर फर्स्ट चैप्टर का नाम है लोकतंत्र का क्रमिक विकास। लोकतंत्र क्या होता है, पहले आपको जानना पड़ेगा कि लोकतंत्र क्या होता है और राजतंत्र क्या होता है। लेकिन हम लोग का टॉपिक है लोकतंत्र का क्रमिक विकास। तो लोकतंत्र क्या होता है, तो अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति जिनका नाम था अब्राहम लिंकन, उन्होंने एक कोट दिया था कि to the people, for the people, by the people is a democracy. Democracy को उन्होंने डिफाइन किया था। क्या किया था? डेमोक्रेसी को उन्होंने डिफाइन किया था और लिखा था to the people, for the people, by the people. क्या? To the people, for the people, by the people. इस तीन वाक्य में पूरा डेमोक्रेसी छुपा हुआ है, पूरा लोकतंत्र छुपा हुआ है मात्र इस तीन लाइन में। इसको हिंदी में बोलते हैं जनता से, जनता के लिए, जनता द्वारा। जनता से, जनता के लिए और जनता के द्वारा चुने गए शासन व्यवस्था को ही लोकतंत्र कहते हैं। इसको हिंदी में अगर डिफाइन किया जाए तो यही होगा। और इंग्लिश में बोलते हैं to the people, for the people, by the people is known as a democracy. तो डेमोक्रेसी जो डेमोक्रेसी जिसको लोकतंत्र जिसको लोकतंत्र कहते हैं, डेमोक्रेसी का इंग्लिश हिंदी हो जाता है लोकतंत्र। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, to the people, for the people, by the people. इस वाक्य को आप लोग याद कर लीजिएगा कि किसने कहा था इसको। पूर्व अमेरिकन राष्ट्रपति अब्राहम लिंकन ने कहा था कि to the people, for the people, by the people, जनता से, जनता के लिए, जनता द्वारा चुने गए शासन व्यवस्था को लोकतंत्र कहते हैं। ये कुछ बेसिक बातें थी लोकतंत्र के बारे में। लोकतंत्र में यही होता है कि समझिए कि जनता अपने शासक को खुद चुनती है, जनता अपने शासक को खुद चुनती है। जैसे हमारा हमारे देश में डेमोक्रेसी यानी लोकतंत्र है तो हम अपने शासक को खुद चुनते हैं। केंद्रीय लेवल पर हम अपने प्रधानमंत्री को चुनते हैं और राज्य स्तरीय पर हम अपना मुख्यमंत्री को चुनते हैं। वहाँ तक ही नहीं, हम अपने विधानसभा क्षेत्र में अपने विधायक को चुनते हैं, संसदीय क्षेत्र में अपने सांसद को चुनते हैं। यहाँ तक नहीं, अपने मुखिया को भी हम ही लोग चुनते हैं, अपने वार्ड मेंबर या वार्ड पार्षद, सरपंच, सबको हम ही लोग चुनते हैं। हमारे वो हम पर शासन करते हैं तो उनको चुनने का भी हक जनता को ही है, इसीलिए उसे लोकतंत्र कहते हैं। और राज्यतंत्र क्या था? तो राजतंत्र में एक ही आदमी हेड होता है, सारी पावर उसी के पास होती है। लेकिन लोकतंत्र में ऐसा नहीं है। अगर भारत के प्रधानमंत्री भी गुनाहगार होंगे तो उन्हें जेल जानी पड़ेगी, उन्हें जो एक आम नागरिक को सजा होती है वही सजा उनको भी होगी। Just like example Lalu Prasad Yadav जो बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री थे, उन्होंने उनके उन पर जो आरोप लगे थे वह सही साबित हुए तो उनको जेल की सजा हुई, उनको कारावास हो गई हजारीबाग जेल में। तो उसी प्रकार हमारे देश में डेमोक्रेसी है, एक पावर एक आदमी के हाथ में सारी पावर नहीं दी गई है, पावर का बंटवारा कर दिया गया है, केंद्रीय स्तर पर कुछ आदमी को, राज्य स्तर पर उससे नीचे। चलिए अब हम लोग इसके क्वेश्चन आंसर को देख लेते हैं, क्योंकि क्वेश्चन आंसर ही हम लोग यहाँ डील करेंगे, जो कंफर्म है कि आपके एग्जाम में यहाँ से दो तीन प्रश्न उठकर आएंगे ही आएंगे। चलिए देख लेते हैं हम लोग। पहला, लोकतंत्र के, लोकतंत्र के बारे में इनमें कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन में हमारा लोकतंत्र में लोगों को अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता होती है, लोकतंत्र में लोगों को संगठन बनाने का अधिकार होता है, लोकतांत्रिक देश में लोगों को विरोध करने का विरोध करने की आज़ादी नहीं होती है, लोकतंत्र में चुने हुए नेताओं को ही देश का शासन का अधिकार होता है। इसमें से हमारा प्रश्न है कि कौन कथन सही नहीं है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? विरोध करने की आज़ादी सी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि लोकतंत्र में देश, लोकतांत्रिक देशों में लोगों को विरोध करने की आज़ादी नहीं होती है। अब सभी जानते हैं कि हमारे देश में कुछ ना कुछ हर दस दिन पंद्रह दिन पे कोई ना कोई विरोध करने लगता है, कोई भारत बंद, ये बंद, वो बंद, बिहार बंद, अनसंट काम करते रहते हैं। तो वो लोकतंत्र के ही तहत होता है कि अपना विरोध प्रदर्शन करते हैं वो लोग, अपनी विरोध को प्रदर्शित करने के लिए वो अपने विरोध प्रदर्शित कर सकते हैं शासन के विरुद्ध में। जो शासन के विरुद्ध में लोकतंत्र लोकतंत्र हमें शक्ति देती है कि आप शासक के विरोध में या शासन के विरोध में प्रदर्शन कर कर सकते हैं जो आपको अन्याय लगे आप पर। तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा कि लोकतंत्र, लोकतांत्रिक देश देश में लोगों को विरोध करने की आज़ादी नहीं होती है। चलिए हम लोग दूसरा प्रश्न देखते हैं। तो आप समझ गए हैं कि लोकतंत्र क्या है। लोकतंत्र आप देख ही रहे होंगे आपके डे टू डे लाइफ में आप लोकतंत्र का कैसे इस्तेमाल करते हैं और लोकतांत्रिक देश में रहने का क्या फ़ायदा, और राज जहाँ पर लोकतंत्र है वो उस देश को, अगर जहाँ पर लोकतंत्र नहीं है उस देश से कंपेयर कीजिएगा तो आपको पता चल जाएगा कि लोकतांत्रिक देश में जनता को कितना अधिक छूट अथवा शक्तियाँ प्राप्त हैं और जहाँ पर लोकतंत्र नहीं है उस देश की जनता का क्या हाल है। जैसे एग्जांपल ले लीजिए म्यांमार में, तो हाल फिलहाल में ही वहाँ पर जो चुनी हुई जनता की सरकार थी उसको हटाकर वहाँ मिलिट्री ने शासन कर शासन करना स्टार्ट कर दिया है। वहाँ की जनता का व्यवस्था आप जनता को देख सकते हैं वहाँ पर कितना अधिक उत्पीड़न किया जा रहा है सेना के द्वारा। दूसरा प्रश्न है हमारा कि इनमें से किस किससे लोकतंत्र का, इसमें से किस किससे लोकतंत्र के विस्तार में मदद मिलती है? विदेशी लोकतंत्र शासन का आक्रमण, सैनिक तख्ता पलट, प्रेस पर प्रतिबंध, लोगों का संघर्ष। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? लोकतंत्र का विस्तार में मदद कैसे मिलेगी? लोगों के संघर्ष से। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी, लोगों के संघर्ष से। लोग संघर्ष करेंगे, लोग अपनी आवाज उठाएँगे, अपनी मांग, अपने हक का मांग करेंगे, तो वो उससे क्या होगा? लोकतंत्र मजबूत होगा। शासन के विरुद्ध जरूरी है कि शासन के हर फैसले को सही ना ठहराया जाए, उनके फैसलों को विरोध, उनके फैसले का विरोध भी करना अत्यंत आवश्यक होता है, जिससे लोकतंत्र क्या होगी, मजबूत हो जाएगी। हमारे देश में क्या हो गया है कि सत्ता और विपक्ष, सत्ता ने, सत्ता पक्ष ने क्या किया है, विपक्ष को एकदम खत्म कर दिया है। यह हमारे डेमोक्रेसी के लिए सही नहीं है। जहाँ पर विपक्ष नहीं रहता है उस देश में पूर्ण लोकतंत्र की स्थापना भी नहीं की जा सकती है। इसीलिए यह अत्यंत आवश्यक होता है कि हमें विपक्ष, जो हमारा विपक्ष है वो भी मजबूत हो।
तीसरा प्रश्न है हमारे नेपाल के उग्र राजनीतिक दल को क्या कहा जाता है? माओवादी कम्युनिस्ट पार्टी, नक्सलवादी, साम्यवादी, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? माओवादी कम्युनिस्ट पार्टी। माओवादी कम्युनिस्ट पार्टी अभी प्रेजेंट टाइम में नेपाल में गवर्नमेंट रन करा रही है, यही पार्टी माओ कम्युनिस्ट पार्टी ही नेपाल की गवर्नमेंट को रन करा रही है। जिस तरह भारत की, भारत में जो गवर्नमेंट रन करा रही है वो बीजेपी करा रही है, भारतीय जनता पार्टी, और उसके सहयोगी दल जिसको एनडीए कहा जाता है। क्या एनडीए का गवर्नमेंट गवर्नमेंट है अभी? क्या है? एनडीए का गवर्नमेंट है। उसी तरह नेपाल में माओवादी कम्युनिस्ट पार्टी का गवर्नमेंट रन हो रहा है, तो वहाँ पर उग्र राजनीतिक दल को माओवादी कम्युनिस्ट पार्टी कहते हैं। क्या कहते हैं? माओवादी कम्युनिस्ट पार्टी कहते हैं। देखिए चौथा नंबर प्रश्न है हमारा कि चिली में पिनोशे का सैनिक शासन कब समाप्त हुआ? जो पिनोशे था वहाँ का मिलिट्री जनरल था, जिसने क्या किया था वहाँ पर सैनिक, सैन्य तख्ता पलट कर कर शासन अपने अधीन कर लिया था। वहाँ पर राजनीति डेमोक्रेसी को खत्म कर दिया, सैनिक सैन्य तख्ता पलट करके वहाँ पर शासन अपने हाथ में ले लिया। तो उसका शासन व्यवस्था कब खत्म हुआ था? सैन्य शासन कब खत्म हुआ था? 1968 में, 1989 में, 1988 में, 19 1990, 1998 में। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 1988 में चिली, सेंटियागो उसकी कैपिटल चिली। चिली में 1988 में, 1988 में वहाँ क्या हुआ था कि जो मिलिट्री रूल है, मिलिट्री रूल है, मिलिट्री रूल को खत्म कर दिया गया था। खत्म करके डेमोक्रेसी यानी लोकतंत्र, डेमोक्रेसी यानी लोकतंत्र, लोकतंत्र की स्थापना हुई चिली में। चिली किस, एक क्वेश्चन है आपसे कि चिली किस महाद्वीप में है, ये आप कमेंट में बता दीजिएगा कि चिली किस महाद्वीप का पार्ट है। एशिया का पार्ट है, साउथ अमेरिका का पार्ट है, नॉर्थ अमेरिका का पार्ट है, यूरोप का पार्ट है या ऑस्ट्रिया का पार्ट है, ऑस्ट्रेलिया का पार्ट है। आप इसको कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि चिली किस महाद्वीप का पार्ट है। क्वेश्चन है हमारा कि पांचवा, लोकतंत्र के विस्तार का वर्तमान चरण आरंभ होता है 1790, 1976 में, 1980 में, 1992 में, 200 में। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 1980 में। 1980 में लोकतंत्र का वर्तमान चरण का प्रारंभ होता है। जो लोकतंत्र का वर्तमान चरण चल, चल रहा है उसका प्रारंभ या शुरुआत 1980 में ही हुआ था।
छठवां नंबर प्रश्न है कि वर्तमान समय में किस शासन व्यवस्था को विश्व का, विश्व में सबसे लोकप्रिय एवं सर्वोत्तम माना जाता है? सैनिक तंत्र के, लोकतंत्र को, राजतंत्र को, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? लोकतंत्र को। प्रेजेंट टाइम में जो वर्तमान में, जो वर्तमान समय में जो व्यवस्था चल रही है शासन व्यवस्था में, उसमें सबसे बेहतरीन शासन व्यवस्था आप लोग खुद बता सकते हैं या खुद जानते ही होंगे कि लोकतंत्र की जो व्यवस्था है वो सबसे बेटर है। कहीं कहीं पर विरोधाभास नज़र आ जाता है, कहीं पर विरोधाभास नहीं आ, नहीं आपको पता चलेगा। कहीं कहीं विरोधाभास इस प्रकार से है कि कहीं कहीं कुछ फैसला जो शासन द्वारा लिया जाता है वह जनता अगर सही भी है, आप पर सही है, तब पर भी उसको जनता अस्वीकार कर लेती है। जैसे सी ए और धारा तीन सौ seven article three seventy thirty five A जो भारत के लिए सही था, उसे जनता ने, जनता द्वारा नहीं, कुछ कुछ व्यक्तियों द्वारा उसका विरोध किया गया। तो वही राजतंत्र रहता तो ये विरोध करने की उनके उनके पास यह क्षमता नहीं रहती, उनके पास पावर नहीं था राजतंत्र में कि वो राजा के द्वारा दिए गए फैसला को विरोध कर सके। लेकिन लोकतंत्र में ये विरोध कर सकते हैं। तो कुछ चीज़ पर ये विरोध कर देते हैं, जहाँ उचित चीज़ पे वहाँ विरोध किया जाता है, जो अनुचित है वहाँ पर विरोध नहीं किया जाता है। तो कहीं कहीं पर लोकतंत्र में भी खामियाँ हैं, जैसे रिजर्वेशन, यह भी एक लोकतंत्र की खामियाँ ही है। तो वर्तमान समय में सबसे बेहतरीन शासन व्यवस्था कौन है? लोकतंत्र। सैनिक तंत्र में क्या होता है? मिलिट्री रूल करती हैं जहाँ पर, जैसे पाकिस्तान और म्यांमार, यही नहीं बहुत सारे अफ्रीकन कंट्री भी है जहाँ पर मिलिट्री डायरेक्ट रूल करती है, जहाँ मिलिट्री अपने मिलिट्री शासन व्यवस्था में हस्तक्षेप करते रहती है। जब देखी तब वहाँ के प्रधानमंत्री को हटाकर खुद शासन व्यवस्था हड़प लिया। वहाँ पर सैनिक तंत्र जो देश के विकास के लिए काफ़ी हानिकारक होता है, यह व्यवस्था में देश का विकास थम सी जाती है, जिसको कह सकते हैं बोटल नेक हो जाता है, बोटल नेक की तरह हो जाता है। राजतंत्र राजतंत्र में जानते हैं कि राजतंत्र में राजा ही सर्वोपरि होता है। राजा ने जो फैसला दे दिया वही सब कुछ है। राज एक ही आदमी पूरे देश को या पूरे समाज को रन कराता है। यह व्यवस्था कहीं कहीं सही भी होती है, कहीं कहीं गलत भी हो जाती है। राजा बढ़िया होगा, राजा बढ़िया होगा तो उस राज्य का विकास होगा, उस राज्य में समृद्धि आएगी। लेकिन राजा बढ़िया नहीं हुआ तो उस राज्य में क्या हो जाएगा, वह विलुप्ति के कगार पर चली जाएगी। जैसे सम्राट अशोक जैसा शासन शासक होगा तो वह राज्य मजबूत और विकसित होगा। सॉलिडेरिटी वर्ग का गठन है। व्यापारिक, व्यावसायिक, पूंजीपति, राजनीतिक या मजदूर वर्ग। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मजदूर वर्ग द्वारा सॉलिडेरिटी, सेली सॉलिडेरिटी, सॉलिडेरिटी वर्ग का स्थापना किसके द्वारा किया गया था? तो मजदूर वर्ग द्वारा किया गया था। किसके द्वारा? मजदूर वर्ग के द्वारा सॉलिडेरिटी वर्ग की संगठन किया गया था मजदूर वर्ग के द्वारा। आठवां नंबर हमारा प्रश्न है कि पोलैंड में सॉलिडेरिटी में सीनेट के सभी सौ सीटों के लिए चुनाव सौ सीटों के लिए चुनाव लड़ा। इस चुनाव में सॉलिडेरिटी को कितने सीट पर सफलता मिली? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 99 सीट पर। जो मजदूरों द्वारा बनाया गया था, क्या हो गया था? मजदूरों द्वारा एक पार्टी बनाई गई थी जिसका नाम था सॉलिडेरिटी। सॉलिडेरिटी जो मजदूर, क्या हो गया था कि पोलैंड में मजदूरों ने विरोध किया था। क्या? मजदूरों द्वारा विरोध किया गया था वहाँ की शासन व्यवस्था के खिलाफ। तो वहाँ पर मजदूरों ने एक पार्टी बनाई जिसका नाम था सॉलिड सॉलिडेरिटी, जो वहाँ पर आम चुनाव जो होता है, वहाँ के सौ सीटों पर जो चुनाव हुआ था उसमें 99 सीट केवल सॉलिडिटी जीतती है और एक सीट उसका दूसरी पार्टी जीतती है। यह पोलैंड की बात है। जारुजेल्स्की का शासन निम्नलिखित में से किस देश पर था? भारत पर, पोलैंड पर, म्यांमार पर या सोवियत संघ पर? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पोलैंड पर। पोलैंड पर जा, जारुजेल्स्की का शासन था। जारुजेल्स्की का शासन पोलैंड पर था। एक क्वेश्चन है आपसे कि पोलैंड किस महाद्वीप में है और पोलैंड की राजधानी क्या है, ये आप कमेंट बॉक्स में हमको बताइएगा किसका या किस महाद्वीप में पड़ता है पोलैंड और इसकी राजधानी क्या है। दसवां नंबर का प्रश्न है कि इनमें से कौन सा कथन सही है? प्राचीन भारत में लोकतंत्र का प्रमाण नहीं मिलते नहीं मिलते हैं। ब्रिटेन में 1688 ईस्वी में गौरवपूर्ण क्रांति के बाद लोकतंत्र कमजोर हुआ। फ्रांस में 1789 ईस्वी में क्रांति क्रांति लोकतांत्रिक शासन की नींव डाली। पाकिस्तान और नेपाल में लोकतांत्रिक शासन को कभी को कभी चुनौती नहीं। इस कथन में कौन सा कथन सही है? इसमें कौन सा सत कथन सही है? तो प्राचीन भारत में लोकतंत्र का प्रमाण नहीं मिलता है? जी नहीं, प्राचीन भारत में लोकतंत्र का प्रमाण मिलता है जब आप एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ते होंगे क्लास सिक्स में, तो बौद्ध के और बौद्ध धर्म और जैन धर्म में दो पुस्तकें थी, अंगुत्तर निकाय और भगवती सूत्र। वहाँ पर सोलह महाजनपदों का नाम पता चलता है या सोलह जनपद होने का तथ्य मिलता है। तो सोलह जनपदों में चार जन चार से पाँच जनपद ऐसे थे जहाँ पर लोकतंत्र था, जिसमें वज्जी और वैशाली ये सब जो थे यहाँ पर लोकतंत्र था। तो इससे प्रूफ होता है कि प्राचीन भारत में लोकतंत्र थी। क्या थी? रिपब्लिक स्टेट थे, जो मगध के ऊपर में थे, अंग ये सब क्या थे, या वहाँ पर लोकतंत्र था। ब्रिटेन में 1688 ईस्वी में गोरखपुर क्रांति के बाद लोकतंत्र कमजोर हुआ नहीं, वहाँ पर क्या हो गया, ये स्टेब्लिश स्टेब्लिश हुआ, लोकतंत्र मजबूत हुआ। तो ये भी गलत है, तो ये भी गलत है। देखिए तीसरा नंबर क्या है, फ्रांस में 1799 ईस्वी में क्रांति लोकतांत्रिक शासन की नींव डाली, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा सी। जो 1789 का फ्रेंच रेवोल्यूशन था वहीं से क्या हुआ, डेमोक्रेसी यानी लोकतंत्र की नींव पड़ी, लोकतांत्रिक शासन का नींव फ्रेंच रेवोल्यूशन से ही पड़ा जो 1789 में फ्रेंच फ्रांस में हुआ था। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सी फ्रांस में 1789 में क्रांति लोकतांत्रिक शासन की नींव डाली।
किसी टेक्निकल इशू से क्या हो रहा था कि बोर्ड का ये पार्ट कट रहा था, तो इसीलिए उसको ठीक करना पड़ गया। ठीक है, <clears throat> ग्यारहवां नंबर प्रश्न देख लीजिए कि चिली में लोकतंत्र का व्यवसायी किस प्रकार, सॉरी, चिली में लोकतंत्र की वापसी किस प्रकार हुई? सैनिक शासन के अंत करके, ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन का अंत करके, एक दल के शासन का अंत करके, नरेश द्वारा अपने अधिकारों का त्याग करके। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सैनिक शासन को अंत करके। चिली में क्या हो रहा था कि चिली में मिलिट्री रूल था। क्या था? चिली में मिलिट्री रूल था, उसको खत्म करके वहां पर लोकतंत्र की स्थापना किया गया। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सैनिक शासन को, मिलिट्री रूल को खत्म करके। पाकिस्तान में जनरल मुशर्रफ ने किस वर्ष सत्ता पलटकर सैनिक शासन स्थापित किया? जनरल मुशर्रफ के बारे में आप जानते ही होंगे, जिसने भारत से युद्ध किया था, बैटल ऑफ कारगिल, जिसमें उसकी पराजय हुई थी। तो पाकिस्तान के, पाकिस्तान में जनरल मुशर्रफ ने किस वर्ष सत्ता पलट कर सैनिक शासन स्थापित किया था? तो 1995 में, 1996 में, 1999 में या नाइन, 201 में? इसका राइट आंसर हो जाएगा 1999 में। या कारगिल युद्ध जब हुआ था हमारा 1999 से 2000 के बीच में चला था कारगिल युद्ध, बैटल ऑफ कारगिल। क्वेश्चन है कि नेपाल नरेश ज्ञानेंद्र, ज्ञानेंद्र को कब निर्वाचित सरकार को पदच्युत कर, कर दिया गया था? तो 2005 में, 2003 में, 2007 में या 2008 में? तो नेपाल में जो राजतंत्र, राजतंत्र चल रहा था उसको लोकतंत्र में बदला गया, तो कब? उसका राइट आंसर हो जाएगा 2005 में। 2005 में क्या हुआ था कि नेपाल में नेपाल नरेश ज्ञानेंद्र ज्ञानेंद्र ने कब निर्वाचित सरकार को पदच्युत किया था? मतलब अपनी शासन व्यवस्था दे दी थी। आप ज्ञानेंद्र जी के बारे में जानते होंगे, जो मनीषा कोइराला जो बॉलीवुड में एक्ट्रेस हैं, वो इन्हीं की वंशज से हैं, इन्हीं की खानदान से हैं। हमारा क्वेश्चन है चौदहवा नंबर कि नेपाल में संविधान सभा का चुनाव कब संपन्न हुआ? संविधान सभा का चुनाव नेपाल में कब संपन्न हुआ? 2006 में, 2005 में, 2008 में, 2009 में। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि 2008 में नेपाल में क्या बना संविधान? संविधान जो नेपाल में 2008 में बना। डॉक्टर रामवरण यादव किस देश के राष्ट्रपति हैं? श्रीलंका, मालदीव, भूटान, नेपाल। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नेपाल के। नेपाल के डॉक्टर रामवरण यादव उस देश के राष्ट्रपति हैं। कहाँ के? तो नेपाल के। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नेपाल। आप जानते होंगे श्रीलंका के राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री एक दो, दो भाई हैं जो मालदीव के बारे में भी आप जानते होंगे, भूटान के बारे में भी जानते होंगे। तो भूटान के बारे में आप बताइएगा कि भूटान से भारत का किस राज्य की सीमा लगती है? भूटान से भारत की किस राज्य की सीमा लगती है? इसका आंसर आप लोग कमेंट में दीजिएगा। देखिए सोलहवां नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कहाँ प्राचीन समय में लोकतंत्र का उदाहरण नहीं मिलता? कपिल वस्तु के शाक्य से, अलकंप के बुली से, कुशीनगर का मल एवं मगध का पाटलिपुत्र। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मगल का, मगध का पाटलिपुत्र से। ये जो कपिल वस्तु के शक्य हैं, यहाँ से क्या हो, जो मैंने आपको बताया कि एंसेंट हिस्ट्री में दो पुस्तकें हैं, बौद्ध धर्म और जैन धर्म की, एक अंगुत्तर निकाय और भगवती सूत्र, जिससे हमें सोलह महाजनपद का ज्ञान होता है। सोलह महाजनपद में सबसे ताकतवर जनपद था मगध, यानी पाटलिपुत्र, जो मगध, जो प्रेजेंट टाइम बिहार, झारखंड का पार्ट है। तो ये सबसे ताकतवर साम्राज्य हुआ करता था मगध। तो ये मगध क्या था? एक राजतंत्र पर बेस्ड था। यह एक लोकतांत्रिक, लोकतंत्र का उदाहरण नहीं था, यह राजतंत्र का था। लेकिन कुशीनगर, मल, वा, वज्जी, ये सब जो महाजनपद हैं, ये लोकतंत्र को या यहाँ रिपब्लिक, यहाँ लोकतंत्र, लोकतांत्रिक व्यवस्था थी। लेकिन मगध और पाटलिपुत्र में क्या था? राजतांत्रिक व्यवस्था थी। मगध की राजधानी थी पाटलिपुत्र। क्वेश्चन है सत्रहवा कि नेपाल में लोकतंत्र की वापसी कब हुई? 2003 में, 2002 में, 2006 में, 2008 में। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि 2006 में। 2006 में नेपाल में क्या हुआ था कि लोकतंत्र की वापसी हुई 2006 में। लोक वालेश के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही नहीं है? यह साम्यवादी सरकार के नेता थे। हड़तालियों के नेतृत्व, हड़तालियों का नेतृत्व किया, यह एक इलेक्ट्रिशियन थे। 1989 में निर्वाचित, निर्वाचन में राष्ट्रपति बने। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि यह एक साम्यवादी सरकार के नेता थे। यह एक साम्यवादी सरकार के नेता थे। कौन? लोक वालेश। उन्नीसवां नंबर प्रश्न है कि अमेरिका द्वारा सार्वभौम वयस्क मताधिकार किस वर्ष अपनाया गया? 1928, 1945, 1965 इसका राइट और इनमें से कोई इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि यूएसए में 1965 में क्या किया गया था कि वयस्क मताधिकार को अपनाया गया था। क्या किया गया था कि वयस्क मताधिकार को अपना लिया गया था कि मतलब इस एज से जो आदमी अधिक हो जाएंगे उन्हें मत देने का अधिकार स्वतः प्राप्त हो जाएगा, उसे किसी तरह का आ, काम कार्य नहीं करना पड़ेगा, बस एक कार्ड या निर्वाचन आयोग के पास उसको क्या करना पड़ेगा, पंजीकरण करना पड़ेगा और वो अपना मत का प्रयोग करने योग्य हो जाएगा। लेकिन उसके लिए एक समय सीमा बना दिया गया कि इतना उम्र से अधिक होना चाहिए उस व्यक्ति का। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 1965 में। 1965 में। बीसवां नंबर प्रश्न है कि चिली में सैनिक द्वारा, सैनिकों द्वारा किस वर्ष सल्वाडोर आयेद को शासन का तख्ता पलट कर दिया गया था? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा 1793। क्या हो जाएगा? 1793 में, 1973 सॉरी 1973 में चिली में जो सैनिक थे, जो चिली में मिलिट्री था, उसने क्या किया था? सत्ता पलट दिया था। 1973 में वहाँ चिली में सत्ता पलटा गया और उसके तुरंत कुछ समय बाद वहाँ की जनता ने, वहाँ के लोगों ने उस शासन व्यवस्था यानी मिलिट्री रूल को ख़त्म करके वहाँ फिर से लोकतंत्र की स्थापना किया। इक्कीसवां नंबर प्रश्न है कि पोलैंड में जनतंत्र की स्थापना से पहले कौन सी स्थिति नहीं थी? व्या, व्यापक स्तर पर भ्रष्टाचार, सरकार में समस्त उद्योगों पर नियंत्रण, एक दलीय व्यवस्था, जनता को अपनी सरकार चुनने की स्वतंत्रता। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी, जनता को अपनी सरकार चुनने की स्वतंत्रता नहीं थी। क्या था? जनता को अपनी सरकार चुनने की स्वतंत्रता पोलैंड में नहीं थी।
बाईसवां नंबर प्रश्न है हमारा कि किसने कहा था कि जब देशद्रोह करने वाली ताकतें अपनी सत्ता पूरी तरह कायम कर लेंगी तब भी चिली के लोगों, लोग कायम कर लेगी, तब भी चिली के लोग उस अंधियारों की दौर से पार पा लेंगे। सना सनाल्डोर आयंद, अल्बर्टो वैशाले, अगस्तो पिनाशो या मिशेल वैशाल। इसका राइट आंसर हो जाएगा अनाल्डो, अनाल्डोर अनाल्डोर आयद। क्या? सनाल्डोर, सॉरी, सना सतानडोर आयद, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगस्तो पिनाशो द्वारा शासन सत्ता पर अधिकार जमाना उदाहरण है। साम्यवादी शासन का, सैनिक सैनिक तख्ता पलट का, लोकतंत्र का उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सैनिक तख्ता पलट का। जो अगस्तो पिनाशो था, जो अगस्तो पिनाशो था वह एक मिलिट्री जनरल था, जिसने क्या किया था कि वहां से लोकतंत्र को हटाकर मिलिट्री मिलिट्री रूल को मिलिट्री रूल को रूल स्टेब्लिश किया था, मिलिट्री रूल स्टेब्लिश किया था, यानी स्थापित किया था अगस्तो पिनाशो। क्वेश्चन है, लोकतंत्र के बारे में इनमें कौन सा कथन सही है? लोकतंत्र का विकास रुक रुक कर हुआ, लोकतंत्र का क्रमिक क्रमिक विकास हुआ, लोकतंत्र का विकास कभी रुका रुक कर एवं कभी क्रमिक हुआ, लोकतंत्र का विकास कभी नहीं हुआ। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इनमें कौन सा कथन सही है? तो लोकतंत्र का विकास क्रमिक विकास हुआ, स्टेप बाय स्टेप लोकतंत्र का विकास होते गया। पच्चीसवां नंबर प्रश्न है हमारा कि लोकतंत्र का अंग्रेजी रूपांतर डेमोक्रेसी शब्द निम्नलिखित में से किस भाषा से लिया गया है? फ्रेंच, लैटिन, ग्रीक या इटालियन। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ग्रीक वर्ड से लिया गया है। डेमोक्रेसी लिया गया है डेमियो से, डेमो, डेमो प्लस क्रेसी। डेमो मतलब क्या होता है? पीपल। क्रेसी मतलब क्या होता है? रूल। इसको क्या कह सकते हैं? Rule of people. Democracy, demo plus cracy, यही इसको लोक तंत्र, लोक मतलब पीपल, तंत्र मतलब व्यवस्था, हिंदी में भी तोड़िएगा तो यही बनेगा। और डेमोक्रेसी जो ग्रीक वर्ड से लिया गया है, डेमो प्लस क्रेसी, डेमो का मतलब होता है पीपल, क्रेसी का मतलब होता है शासन व्यवस्था।
आंग सान सू की सू, सू की संबंध निम्नलिखित में से किस देश से है? चीन से, भारत से, नेपाल से या म्यांमार से? अभी मैंने जो एग्जांपल दिया आपको कि म्यांमार की आर्मी ने क्या किया है म्यांमार पर तो मिलिट्री रूल स्टेब्लिश किया है, तो उस समय निर्वाचित निर्वाचित नेता वहाँ की आंग सान सू ही थी, जिनको वहाँ की मिलिट्री ने गिरफ्तार करके वहाँ पर मिलिट्री रूल स्थापित किया। तो ये किस देश से रिलेटेड है? म्यांमार से रिलेटेड है। म्यांमार की राजधानी क्या है आप बताइएगा, रंगून नहीं है। मैं ये बता देता हूँ आपको कि जो भी रंगून लिखने वाले हैं वो सुधार ले, रंगून उसकी राजधानी नहीं है। स्वतंत्रता स्वतंत्रता, समानता और भातृत्व नामक लोकतंत्र के तत्व किस क्रांति के द्वारा स्थापित किए गए? गौरवपूर्ण क्रांति, फ्रांसीसी क्रांति, अमेरिकी क्रांति या इनमें से कोई? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि फ्रांसीसी क्रांति के बाद ही ये तीनों शब्द स्वतंत्रता, समानता और जिसको इंग्लिश में इंडिपेंडेंस, इक्वालिटी और ब्रदरहुड जो फ्रांसीसी क्रांति से ही आया था। कहाँ से? फ्रेंच रेवोल्यूशन से आया था। कहाँ से? फ्रांसीसी क्रांति से आया था। ठीक है, याद कर लीजिएगा। अट्ठाईसवां नंबर प्रश्न है कि लोकतंत्र में निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार लोगों को प्राप्त नहीं है? हड़ताल करने का, संघ अथवा संगठन बनाने का, विचार अभिव्यक्ति का या उपर्युक्त सभी। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपर्युक्त सभी। ये सभी जो शक्तियां हैं वो जनता को दी गई है हड़ताल करने का। जनता अगर किसी शासन, शासक के या शासन के या सरकार द्वारा लियाए गए नियम का नियम जनता को लगता है कि वो सही नहीं है तो उसका विरोध कर सकती है, वो हड़ताल कर सकती है। संघ एवं संगठन, अगर आपको लगता है कि हाँ ये शासन व्यवस्था सही नहीं है, इस पार्टी की शासन व्यवस्था नहीं है, इससे बेटर हम कर सकते हैं, तो आप खुद अपना एक पार्टी अथवा संघ बनाकर खुद चुनाव लड़ सकते हैं। लेकिन उसके भी कुछ क्राइटेरिया होती है, कुछ उम्र होता है, उसको फुलफिल करना पड़ेगा। विचार और अभिव्यक्ति, आप जहाँ जब चाहें तो जो भी सोशल मीडिया पे गवर्नमेंट के खिलाफ या किसी व्यक्ति के खिलाफ अभद्र भाषा का प्रयोग करते रहते हैं या कुछ भी बोलते रहते हैं तो विचार या अभिव्यक्ति की आज़ादी ही होती है। देखिए उनतीसवां नंबर हमारा प्रश्न है कि सुरक्षा परिषद के सदस्यों की संख्या कितनी है। जो सुरक्षा परिषद है, जो यूएनओ के बारे में हमने कल पढ़ा था, यूएनओ के बारे में पढ़ा था जब विश्व शांति का अध्ययन हम लोग कर रहे थे, विश्व शांति का प्रयास का प्रयास चैप्टर हम लोग पढ़ रहे थे, तो विश्व शांति के प्रयास के लिए क्या-क्या कदम उठाए गए थे इसके बारे में हमने जाना था। तो किस तरह उसको आगे बढ़ाया गया था, तो उसमें यूएनओ का फॉर्मेशन किया गया था। क्या? यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का, यूनाइटेड नेशन Organization, United Nation Organization का स्टैब्लिशमेंट 24 अक्टूबर 1945 को किया गया था। कब? 24 अक्टूबर 1945 को किया गया था। तो इसमें पाँच परमानेंट और 10 क्या होते हैं? अ, अन, ये अस्थाई होते हैं। ये अस्थाई होते हैं पाँच और ये दस अस्थाई होते हैं। तो टोटल कितना मेंबर हो जाते हैं? तो पंद्रह मेंबर सुरक्षा परिषद में रहते हैं, सिक्योरिटी काउंसिल में रहते हैं। जो यूएनओ का जान जाइए कि छः पार्ट होता है, यूएनओ छः पार्ट में बटा हुआ है। कितना? छः पार्ट में बटा हुआ है, जिसका सबसे महत्वपूर्ण पार्ट है सिक्योरिटी काउंसिल यानी सुरक्षा परिषद। सुरक्षा परिषद में मात्र पंद्रह मेंबर होते हैं, पाँच अस्थाई होते हैं और दस अस्थाई होते हैं। दस हर दो साल में परिवर्तित होते रहते हैं और पाँच परमानेंट रहते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि संयुक्त संयुक्त राष्ट्र संघ के सुरक्षा परिषद में सदस्यों की संख्या पंद्रह है। कितनी है? पंद्रह। इसका राइट आंसर पंद्रह हो जाएगा। कैसे मैंने सब कुछ बता दिया आपको कि यूएनओ का स्टेब्लिशमेंट कब हुआ था, यूएनओ क्यों बना था और यूएनओ में कौन कौन से मेंबर, सिक्योरिटी काउंसिल में कौन कौन से मेंबर होते हैं, कौन कौन से मेंबर परमानेंट होते हैं, कौन कौन से मेंबर बदलते रहते हैं, कितने साल पर बदलते रहते हैं, इस सबका हमने अध्ययन किया। अब हम लोग तीसवा प्रश्न देखते हैं कि निम्नलिखित राज्यों में कौन में से किस राज्य को सुरक्षा परिषद में वीटो का अधिकार प्राप्त नहीं है? अमेरिका, ब्रिटेन, चीन, भारत। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो भारत। भारत को वीटो पावर नहीं दिया गया है। क्यों नहीं दिया गया है? तो वीटो पावर, तो वीटो पावर इसलिए नहीं दिया गया है क्योंकि भारत परमानेंट मेंबर नहीं है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का। जो जो देश यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट मेंबर हैं यानी संयुक्त राष्ट्र संघ के सुरक्षा परिषद के परमानेंट मेंबर हैं, उन्हीं को ये शक्तियाँ प्राप्त हैं कि वो वीटो पावर यूज कर सकती हैं। तो आप जानते होंगे कि अमेरिका, ब्रिटेन, चीन ये तीनों देश को उसकी परमानेंट मेंबर हैं, साथ ही साथ फ्रांस और रशिया, फ्रांस और रशिया भी इसके परमानेंट मेंबर है। पांच परमानेंट मेंबर होते हैं और दस अस्थायी यानी अनपरमानेंट मेंबर होते हैं जो हर दो साल पे बदलते रहते हैं। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। भारत को वीटो पावर का प्रयोग करने की पावर नहीं है, भारत के पास वीटो पावर नहीं है। चलिए इकतीसवां नंबर प्रश्न देखते हैं कि चिली, चिली के चिली हो जाएगा यहाँ पर, चिली के पिशानो सरकार का पतन किस वर्ष हुआ था? ऑप्शन में नाइनटीन सेवेंटी नाइन्टी फाइव में, सॉरी 1975 में, 1975 में, 1980 में, 1988 में, 1990 में। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 1988 में। 1988 में चिली जो वहां पर गवर्नमेंट रन करा रहा था पिशानो, पिशा, पिनाशो, सॉरी क्या हुआ था? उसका शासन व्यवस्था को खत्म कर दिया गया था, उसकी शासन व्यवस्था का पतन हुआ था, मतलब खत्म हुआ था। इसके पहले भी हमने इस प्रश्न को जाना था, फिर से हम लोग जान लेते हैं क्या दिक्कत है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ है? कहाँ पर? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ पर है? न्यूयॉर्क में, द हैंग में, लंदन में या न्यू दिल्ली में? इसका राइट आंसर होगा हैंग में। द हैंग नहीं, द हैंग में होगा। इसका राइट आंसर हैंग होगा, जो नेदरलैंड में। कहाँ पर? नेदरलैंड में है, जो नेदरलैंड में है। तो न्यूयॉर्क में क्या है? न्यूयॉर्क में यूएनओ का हेडक्वार्टर है। किसका? संयुक्त राष्ट्र संघ का हेडक्वार्टर यूएनओ में है। लंदन आप जानते ही होंगे कि इंग्लैंड देश की राजधानी लंदन है और नई दिल्ली भारत की राजधानी है। तैंतीसवां नंबर प्रश्न है कि चिली में लोकतंत्र की बहाली कब हुई? 2000 में, 2004 में, 2006 में, 2009 में। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि चिली में लोकतंत्र की बहाली 2006 में हुआ था। कब हुआ था कि 2006 में चिली में लोकतंत्र की बहाली हुई। चिली में 2006 में लोकतंत्र की बहाली हुई। उसके पहले क्या था चिली में? चिली में मिलिट्री रूल था। क्या था? आर्मी की शासन, यानी आप कह सकते हैं वहां पर मिलिट्री रूल, जनरल का रूल था, जो वहां पर इलेक्टेड गवर्नमेंट को हटाकर उसने मिलिट्री रूल स्टेब्लिश किया था। फिर उस मिलिट्री रूल को हटाकर वहां पर फिर से डेमोक्रेसी को स्टेब्लिश किया गया। चौंतीसवां नंबर प्रश्न है, देखते हैं चौंतीसवां नंबर प्रश्न हमको क्या कहता है। इन कथनों में कौन सी ऐसी मांग है जो पोलैंड के हड़ताली मजदूरों ने सरकार के समक्ष नहीं रखी? देश में स्वतंत्र मजदूर संघ को मान्यता मिले, देश में सैनिक शासन की स्थापना की जाए, राजनीतिक बंदिशों बंदिशों को रिहा किया जाए, राजनीतिक बंदियों को, सॉरी बंदिशों को बोल दिया मैंने, राजनीतिक बंदियों को, प्रेस पर लगी सेंस, सेंसरशिप हटाई जाए। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? फिर से क्वेश्चन देख लीजिए, इसका आंसर गलत लग रहा है हमको कि इस कथन में कौन सी ऐसी मांग है जो पोलैंड के हड़ताली मजदूरों ने सरकार के समक्ष नहीं रखी थी? तो कौन सी ऐसी मांग थी जो उन्होंने नहीं रखी थी? तो देश में सैनिक शासन की स्थापना की जाए। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा कि देश में सैनिक शासन की व्यवस्था उन्होंने नहीं मांगी थी। उत्तर बी हो जाएगा।
उन्होंने ये प्रेस पर लगी सेंसरशिप, जो प्रेस पर सेंसरशिप लगाया जाता है कि आप यही खबर दिखा सकते हैं, जैसे ब्रिटिश रूल जब भारत में था तो वहाँ पर भी प्रेस पर सेंसरशिप लगा दिया गया था। जो ब्रिटिश चाहते थे वही न्यूज़पेपर में छपता था, वही टेलीकास्ट किया जाता था, जो वो नहीं चाहते थे, जिस खबर को वो चाहते थे वही खबर छपता था। उसी तरह प्रेस पर पोलैंड में भी क्या किया था, तो सेंसरशिप लगा दिया गया था। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि देश में देश में सैनिक शासन की स्थापना की जाए। वो लोग डेमोक्रेसी पर ही बिलीव करते थे, वो डेमोक्रेटिक रूल ही चाहते थे, लेकिन वो क्या नहीं चाहते थे कि देश पर सैनिक व्यवस्था लागू किया जाए। क्वेश्चन है हमारा पैंतीसवां, जरा ना। पैंतीसवां नंबर प्रश्न देखिएगा, पहली बार किस साम्यवादी शासन शासन वाले देश ने स्वतंत्र मजदूर संघ बनाने की मान्यता प्र, मान्यता प्रदान की? चीन ने, पोलैंड ने, सोवियत संघ ने या क्यूबा ने? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पोलैंड ने। जो वहाँ की जनता ने या जो मजदूरों ने जो वहाँ मांग की थी कि उसको वहाँ साम्यवादी शासन व्यवस्था ने उस पोलैंड की जो व्यवस्था थी वो उसने मंजूर कर लिया था। सोवियत संघ के बारे में आप जानते होंगे कि इसको यूएसएसआर बोलते थे। क्या बोलते थे? यूएसएसआर, जो मॉडर्न डे रशिया बोलते हैं इसको। यूएसएसआर से पंद्रह देश अलग हो चुके हैं। अभी रशिया ही रश यूएसएसआर में, अभी यूएसएसआर में रशिया से पंद्रह देश अलग हो चुके हैं। ठीक, आप लोग इस क्वेश्चंस को कर लीजिएगा तो कंफर्म है कि आपका दो तीन क्वेश्चन इस तीस से पैंतीस क्वेश्चन हमने किया, मात्र मुश्किल से आपको पढ़ने में मुश्किल से पाँच से दस मिनट लगेंगे और कंफर्म है कि दो से तीन नंबर आपको देकर जाएंगे ये।